मराठी वन एक्ट नाटक ऋण, जो दिखाता है कि एक माँ अपने बच्चों की प्रगति के लिए, उनके उत्कृष्ट जीवन के लिए किसी भी त्याग करने के लिए तैयार होती है। शनिवार को चिटणवीस सेंटर civil lines nagpur में मंच के माध्यम से कलाकार द्वारा प्रस्तुत किया गया। चिटणवीस सेंटर civil lines nagpur द्वारा प्रखरणी की साप्ताहिक गतिविधि के तहत इस एकांकी नाटक का आयोजन किया गया।
माता-पिता अपने बच्चों को जन्म देते हैं, उनका पालन पोषण करते हैं और उन्हें अपने पैरों पर खड़ा करते हैं। माता-पिता जीवन भर अपने बच्चों की प्रगति के लिए प्रयास करते हैं, लेकिन जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो वे अपने माता-पिता द्वारा उनके लिए किए गए त्याग को महत्व नहीं देते। जब माता-पिता को वास्तव में अपने बच्चों की जरूरत होती है तो बच्चों को लगता है कि उनका करियर महत्वपूर्ण है, उनके पास अपने माता-पिता पर ध्यान देने का समय नहीं है। एक अभिनय नाटक ऋण उनके विषय पर आधारित है। लेखक संदेश पडवाल ने एकांकी नाटक ऋण के माध्यम से मां और बेटे के रिश्ते की भावनात्मक कहानी को बड़ी ही खूबसूरती से लिखा है। इस एकांकी नाटक का निर्देशन nagpur के युवा निर्देशक संकेत महाजन ने किया था। सागर देशपांडे और संकल्प पायल ने एक एक्ट ऋण में अभिनय किया। एक एक्ट के लिए ऋषभ धापोड़कर ने लाइटिंग की। संगीत आशीष डोंगरे द्वारा रचित था और पृष्ठभूमि सार्थक पांडे की थी। कनक खापर्डे द्वारा निर्देशित वन एक्ट को नेहा पायल और उन्मेष देशपांडे का विशेष समर्थन मिला। एकांकी वाले इस नाटक का प्रदर्शन शनिवार को चिटणवीस सेंटर civil lines nagpur के इमली हॉल में किया गया, जिसे दर्शकों ने खूब सराहा। INBCN NEWS के लिए अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।